इस वीडियो में हमें देखना है Phyllotaxy का मतलब क्या है। तो phyllotaxy is defined as the pattern of arrangement of the leaves on stem और branch. मतलब एक झाड़ के या एक पौधे के स्टेम पर या फिर branch पर जो पत्ते हैं वो किस तरह अरेंज्ड है उसे कहते हैं Phyllotaxy. अब ये Phyllotaxy इतना इंपॉर्टेंट क्यों होता है प्लांट के लिए? तो Phyllotaxy यानी इस अरेंजमेंट की मदद से ही प्लांट के जो लीव्स है उन्हें प्रॉपर अमाउंट में सफिशिएंट सनलाइट मिल सकता है। यानी कि अगर लीव्स प्रॉपरली अरेंज्ड है तो ज़्यादा से ज़्यादा सनलाइट उन पर गिरेगा और वो ज़्यादा से ज़्यादा फोटोसिंथेसिस कर पाएंगे। इसलिए Phyllotaxy इंपॉर्टेंट है। It helps in providing sufficient light to all the leaves, right. अब जो Phyllotaxy है वो तीन प्रकार की है, अल्टरनेट, Opposite और वर्ल्ड। तो इनका मतलब क्या है? अब अल्टरनेट यानी जो स्टेम की नोड होती है, हर नोड पर जब एक ही पत्ता निकले तो उसे कहते हैं अल्टरनेट Phyllotaxy. और वो जो एक पत्ता निकलेगा वो अल्टरनेट मैनर में निकलेगा, यानी कि पहली नोड पर राइट साइड में निकला है तो दूसरी नोड के ऊपर लेफ्ट साइड में निकलेगा, फिर तीसरी नोड पर फिर से राइट साइड में निकलेगा। तो that is alternate phyllotaxy. तो वो कुछ इस प्रकार दिखेगा। यह है सपोज वो स्टेम और ये है स्टेम पर की नोड्स। तो इन नोड्स पर अब निकलने वाले हैं leaf in alternate manner and one leaf at one node. तो ये है, फिर ये है दूसरी लीफ, फिर ये है तीसरी लीफ, ये है चौथी लीफ और ये है पांचवी लीफ। हर बार देखिए एक नोड पर एक ही लीफ है और अल्टरनेटली अरेंज्ड है, एक राइट में फिर लेफ्ट में, फिर राइट में फिर लेफ्ट में। तो इसे कहते हैं अल्टरनेट Phyllotaxy. इसे स्पाइरल भी कह सकते हैं, मतलब अल्टरनेट Spiral Phyllotaxy. अगर हर नोड पर एक ही लीफ है और इसी मैनर में है लेकिन एंगल थोड़ा सा चेंज है तो उसे कहते हैं अल्टरनेट Spiral Phyllotaxy. अब इस अल्टरनेट Phyllotaxy के एग्जाम्पल है Mango, Sunflower, Mustard और चाइना रोज। अब है दूसरा Opposite Phyllotaxy, मतलब हर स्टेम पर दो लीव्स है, नोड पर दो लीव है, हर स्टेम की जो नोड है उस पर दो दो लीफ आएंगे पेयर के अंदर। तो ये हो गई स्टेम, ये उसकी नोड्स। अब हर नोड पर दो दो लीफ आ रहे हैं, मतलब एक पेयर आ रही है लीफ की।
यह है Opposite Phyllotaxy. जो Opposite Phyllotaxy है वो दो टाइप की हो सकती है, एक है सुपरपोज्ड और दूसरी है डिकसेट। तो ये जो हमने निकाली है ये है सुपरपोज्ड Opposite Phyllotaxy. Superposed का मतलब क्या है, हर नोड पर दो दो लीफ तो है ही, लेकिन वो हर पेयर जो है हर नोड की वो सुपरपोज्ड है, मतलब एक के ऊपर एक है। In this type all the pair of the leaves on the stem they are arranged one above the other, तो उसे कहते हैं Opposite Superposed Phyllotaxy. इसका एग्जाम्पल है Jamun और Guava, मतलब सीडियम। एक और एग्जाम्पल है Ixora. अब हो सकता है ये जो पेयर है वो 90 डिग्री पर हो हर बार, जैसे ये हो गई स्टेम और ये उन पर की नोड्स। अब हर नोड पर दो दो लीफ निकलना चाहिए, तो ये दो दो लीफ, सपोज ये है पहली पेयर। अब जो अगली पेयर निकलेगी वो रहेगी 90 डिग्री पर, इस इससे 90 डिग्री रहेगी वो। तो ये है सपोज उसके 90 डिग्री के ऊपर। अब फिर से जो अगली पेयर निकलेगी that will be at right angle to the lower pair. Suppose ये ऐसी है, एग्जैक्टली एंगल्स पे नहीं निकल रहे हम, सिर्फ एक्सप्लेन करने के लिए। अब फिर से जो अगली पेयर निकलेगी that will be at right angle to the lower pair. तो सपोज ऐसी है वो। तो हर बार एक नोड के ऊपर एक पेयर निकल रही है, मतलब दो पत्ते निकल रहे हैं, लेकिन जो पेयर निकल रही है पत्तों की that is at the right angle to the lower pair of leaves. और ऐसा आपको दिखता है इन Calotropis, जो हम हनुमान जी को जो फूल चढ़ाते हैं उसके जो पौधे हैं, रुई जिसे कहते हैं, उसे कहते हैं Calotropis. उसके अंदर आपको दिखेगा decussate opposite type of phyllotaxy. दूसरा एग्जाम्पल है Ocimum, राइट। अब Whorled Phyllotaxy मतलब क्या? तो अगर जो स्टेम है उसकी नोड्स पर दो से ज़्यादा पत्ते निकले तो उसे कहते हैं Whorled Phyllotaxy. तो सपोज इस नोड के ऊपर ये पहला, ये दूसरा और ये तीसरा, तीन पत्ते निकले, यानी दो से ज़्यादा हो गए, तो it is whorled phyllotaxy. इसे ही कहते हैं Verticillate Phyllotaxy.
अब इसके एग्जाम्पल याद रखिएगा, नेरियम मतलब कनेर, जो गणपति जी को हम फूल चढ़ाते हैं, नेरियम। दूसरा है एल्स्टोनिया मतलब सप्तपर्णी। यह है वर्ल्ड Phyllotaxy के एग्जाम्पल। तो Phyllotaxy मतलब arrangement of the leaves on the stem. ज़रूरी क्यों है? क्योंकि प्रॉपर अमाउंट में सनलाइट पत्तों के ऊपर गिरना चाहिए। तीन टाइप की Phyllotaxy है, अल्टरनेट, Opposite और वर्ल्ड। अल्टरनेट के अंदर एक नोड पर एक ही पत्ता निकलता है और वो भी अल्टरनेट मैनर में। Opposite के अंदर एक नोड पर दो पत्ते निकलते हैं, हो सकता है कि वो एक दूसरे के ऊपर रहे जिसे हमने सुपरपोज्ड कहा, या फिर हर बार जो पेयर निकलती है वो निचली पेयर से 90 डिग्री के ऊपर हो। और तीसरा है वर्ल्ड, मतलब हर नोड पर दो से ज़्यादा पत्ते जब निकले तो उसे कहते हैं वर्ल्ड Phyllotaxy. अब अगले वीडियो में हमें देखना है लीफ के मॉडिफिकेशंस क्या-क्या है।